नमस्कार, आज हम तीसरी कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वीणा के पाठ नौ, प्रकृति पर्व फूलदेई को पढ़ेंगे। पर्व का अर्थ है त्योहार और फूलदेई उत्तराखंड का एक लोकप्रिय त्योहार है जो प्रकृति यानी नेचर से संबंधित है। तो आइए इस पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं और फूलदेई त्योहार के विषय में पढ़ते हैं कि ये कैसे मनाया जाता है। इस पाठ को पढ़ने से पहले हम इस पाठ में आए कठिन शब्दों को एक बार पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, ताकि आपको पाठ को समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। पाठ में आए हुए कठिन शब्द यहाँ दिए गए हैं। सबसे पहले दिया गया फूलदेई। फूलदेई क्या है? उत्तराखंड का एक लोकप्रिय त्योहार। बाल पर्व। बाल पर्व क्या है? ये फूलदेई का ही दूसरा नाम है और इसे बाल पर्व क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये बच्चों द्वारा मनाया जाता है, ये त्योहार बच्चों द्वारा मनाया जाता है। चैत्र मास। चैत्र मास होता है हिंदू नववर्ष का पहला महीना, ठीक है। जैसे हम तो एक जनवरी को मनाते हैं न्यू ईयर, नया साल, लेकिन हिंदू नववर्ष का पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र मास, यानी कि मार्च का, मार्च में जो मार्च अप्रैल का महीना, ठीक है। संक्रांति का अर्थ होता है सूर्य का राशि बदलने का समय। बुरांस। बुरांस होते हैं लाल रंग के फूल जो उत्तराखंड में बहुतायत में पाए जाते हैं, यानी कि उत्तराखंड में ज़्यादा संख्या में पाए जाते हैं। और फ्योली होते हैं सफ़ेद रंग के छोटे गुच्छों में खिल खिले हुए फूल, ठीक है। अक्षत। अक्षत का अर्थ है चावल, अरहर की दाल, हल्दी मिलाकर बनाया गया मिश्रण, इसे कहते हैं अक्षत। फुलारी होता है फुलदेई मनाए मनाने वाले बच्चों का समूह। जो फुलदेई मनाने वाले जो बच्चों की जो टोली होती है, समूह होता है, उसे हम फुलारी कहते हैं। अगला शब्द है देहली। देहली का अर्थ होता है घर का मुख्य द्वार, दहलीज, जहाँ से एंट्री होती है घर के अंदर, ठीक है। क्षमा, किसी की गलती को माफ करना। पर्व का अर्थ होता है त्योहार। डलिया का अर्थ होता है टोकरी। और आंगन घर के अंदर या सामने का खुला स्थान। ऋतु मौसम, स्वच्छ साफ, एकत्रित इकट्ठा करना। स्थानीय व्यंजन होता है किसी स्थान के लोकप्रिय व्यंजन, जैसे कि मुंबई का मुंबई की पाव भाजी, ठीक है, दिल्ली के छोले भटूरे। भेंट। भेंट का अर्थ होता है उपहार। प्रसन्न। प्रसन्न यानी खुश। क्षेत्र इलाका।
लोकगीत, लोकगीत होता है किसी देश या क्षेत्र के लोगों के बीच उत्पन्न होने वाला गीत जो वहाँ का वहाँ का फेमस हो, वहाँ का प्रसिद्ध गीत हो, वो होता है वहाँ उस क्षेत्र का लोकगीत, ठीक है। परंपरा होता है रीति रिवाज। मान्यता किसी चीज को मानने का भाव, जो चीज वहाँ पर मानी जाती हो, ठीक है। तो ये हो गए कठिन शब्द, एक बार दोबारा देख लेते हैं। फूलदेई, फूलदेई का अर्थ होता है उत्तराखंड का एक लोकप्रिय त्योहार। बाल पर्व फूलदेई का ही दूसरा नाम। चैत्र मास हिंदू नववर्ष का पहला महीना। संक्रांति होता है सूर्य का राशि बदलने का समय। बुरांस लाल रंग के फूल जो कहाँ पाए जाते हैं? उत्तराखंड में। फ्योली होते हैं सफ़ेद रंग के छोटे गुच्छों में खिले हुए फूल, ठीक है। अक्षत होता है चावल, अरहर की दाल और हल्दी को मिलाकर बनाया गया मिश्रण। फुलारी फुलदेई मनाने वाले बच्चों का समूह। देहली होता है घर का मुख्य द्वार या दहलीज। क्षमा किसी की गलती को माफ करना। फिर पर्व, पर्व का अर्थ होता है त्योहार। डलिया का अर्थ होता है टोकरी। आंगन का अर्थ है घर के अंदर या सामने का खुला स्थान। ऋतु मौसम, स्वच्छ साफ, एकत्रित इकट्ठा करना। स्थानीय व्यंजन किसी स्थान के लोकप्रिय व्यंजन। भेंट का अर्थ होता है उपहार। प्रसन्न का अर्थ होता है खुश। क्षेत्र इलाका। लोकगीत किसी देश या क्षेत्र के लोगों के बीच उत्पन्न होने वाला गीत। परंपरा का अर्थ होता है रीति रिवाज और मान्यता किसी चीज को मानने का भाव, ठीक है। तो आइए अब पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। जानकी बहुत ही प्रसन्न थी। जानकी एक लड़की का नाम है। कल वह अपने सभी मित्रों के साथ फूलदेई पर्व के लिए जाएगी, फूलदेई त्योहार के लिए जाएगी। अगले दिन उसकी ईजा यानी उसकी माँ, उत्तराखंड में जो कुमाऊनी क्षेत्र है ना, वहाँ के लोग अपनी माँ को ईजा कहकर बुलाते हैं, ठीक है। उसकी माँ ने उसे सुबह सुबह उठा दिया। नहा धोकर अपनी छोटी डलिया हाथ में लिए, यानी टोकरी हाथ में लिए, फूल चुनने के लिए वह निकल गई। आंगन में पहुंचते ही उसने हेमा, गीता, राधा, बीर, गोविंद और मनोज को पुकारा। तो ये जितने भी नाम हैं ये उसके मित्रों के नाम हैं। सब साथ में छोटी छोटी डलिया लेकर जंगल की ओर निकल पड़े। ये देखिए, ये सभी बच्चे हैं और इनके हाथ में क्या है? डलिया यानी कि टोकरी, और उसमें वो क्या कर रहे हैं? फूलों को चुन रहे हैं, फूल इकट्ठे कर रहे हैं।
फूलदेई उत्तराखंड का एक प्रसिद्ध त्योहार है, बहुत ही फेमस त्योहार है। कहाँ का? उत्तराखंड का। यह त्योहार बच्चों द्वारा मनाया जाता है, इसलिए इसे बाल पर्व भी कहा जाता है। यह चैत्र मास की संक्रांति के दिन मनाया जाता है। चैत्र माह यानी कि चैत्र मास हिंदू हिंदू नव वर्ष का पहला महीना होता है, यानी मार्च अप्रैल का महीना। फूलदेई वसंत ऋतु के आगमन का प्रतीक है। वसंत ऋतु के आगमन का, वसंत ऋतु के आने का प्रतीक है कि वसंत ऋतु आ गई है। चैत्र ऋतु आते ही ऊंची ऊंची पहाड़ियों से बर्फ पिघलने लगती है। सर्दियों के ठंडे दिन बीत जाते हैं, यानी कि जब मार्च का महीना आता है तो जो पहाड़ियों पर बर्फ जमी हुई थी सर्दियों में, वो पिघलने लग जाती है, यानी कि सर्दियों के दिन जो हैं वो अब ख़त्म हो चुके हैं। उत्तराखंड के सुंदर पहाड़ फूलों से लद जाते हैं। जानकी और उसके मित्रों ने बुरांस, फ्योली और कई प्रकार के फूल अपनी छोटी छोटी डलियों में इकट्ठे कर लिए। ये देखिए, ये हैं बुरांस, ठीक है, बुरांस के फूल जो लाल लाल दिखाई दे रहे हैं। अब यह टोली जिसे फुलारी कहा जाता है, फुलारी बच्चों के, बच्चों की टोली, ठीक है, जो फूलदेई त्योहार मनाने वाले जो बच्चों का समूह है उनकी टोली को क्या कहते हैं? फुलारी कहते हैं। हर घर के मुख्य द्वार की देहली पर रुकती। तो ये क्या करते हैं? अपनी टोकरी में फूलों को इकट्ठा करते हैं, फिर वो हर घर के, प्रत्येक घर के मुख्य द्वार यानी दहलीज पर रुकते हैं। वहाँ पर अक्षत और फूल डालती और गाती जाती। क्या गाती हैं? फूल देई छम्मा देई दैनी द्वार भर भकार, ये देली कै बारंबार नमस्कार फूले द्वार। ये देखिए, ये बच्चे जो हैं घर की दहलीज पर क्या डाल रहे हैं? फूल डाल रहे हैं और अक्षत। अभी जो हमने ऊपर पंक्ति पढ़ी, गीत पढ़ा, उसका अर्थ क्या है आइए समझते हैं। इसका अर्थ है आपकी देहली फूलों से भरी रहे, मंगलकारी हो, सबको क्षमा प्रदान करे, सबकी रक्षा करे, देहली और घर में समृद्धि बनी रहे, यानी धन धान्य बना रहे, सुख समृद्धि बनी रहे, सुख शांति बनी रहे, सबके घरों में अन्न के भंडार भरे रहें, यानी कि सबके घर में भोजन की कमी ना हो, अन्न के भंडार जो हैं वो भरे रहें। सभी घरों में फुलारी के आने की तैयारी की जाती है, यानी कि उन्हें पता होता है, सभी लोगों को पता होता है कि अब जो बच्चों की टोली है यानी कि फुलारी है वो आने वाले हैं, तो उनके आने की तैयारी पहले से ही वो करके रखते हैं। घरों को पूर्णतः स्वच्छ करके देहली को गोबर मिट्टी से लीप कर तैयार किया जाता है। साफ करके, घरों को साफ करके उसकी जो दहलीज होती है वहाँ पर गोबर मिट्टी से लेपा जाता है। फुलारी जब गाकर अपना आशीर्वाद देते हैं तो हर घर से उन्हें चावल, गुड़ और भेंट के रूप में पैसे दिए जाते हैं। उन्हें घर से क्या-क्या मिलता है? चावल, गुड़ और भेंट के रूप में, उपहार के रूप में पैसे दिए जाते हैं। ये देखिए, जैसे ये बच्चे दहलीज पर फूल डाल रहे हैं और ये जो औरत है ये इन्हें गुड़ और चावल दे रही है। जानकी और सभी मित्र दिन भर देहली पूजकर बहुत थक गए थे, पर वे बहुत प्रसन्न थे। इस तरह फूलदेई का त्योहार उत्तराखंड के अलग-अलग क्षेत्रों में आठ दिनों से लेकर महीने भर तक चलता है। आठ दिनों से लेकर महीने भर, पूरे महीने भर चलता है। बच्चों द्वारा एकत्रित किए गए चावल और गुड़ को मिलाकर बच्चों के लिए हलवा, छोई या साई व पापड़ी जैसे अन्य स्थानीय व्यंजन बनाए जाते हैं। तो वहाँ के लोकप्रिय जो व्यंजन है वो क्या है? हलवा, छोई या साई व पापड़ी। तो जो भी उन्हें गुड़ और चावल मिलता है उनसे इन व्यंजनों को बनाया जाता है। और व्यंजन बनाने के लिए जमा पैसों से घी या तेल खरीदा जाता है और जो उन्हें पैसे मिलते हैं उनसे वो क्या खरीदते हैं? घी या तेल। व्यंजन को सब एकत्रित होकर और मिलकर खाते हैं। सब एक साथ इकट्ठे होते हैं और फिर मिल बांटकर उस भोजन को, उस व्यंजन को, जो भी पकवान बनते हैं उन्हें खाते हैं। फूलदेई बच्चों को प्रकृति प्रेम यानी नेचर से, प्रकृति से प्रेम और सामाजिक सद्भाव की सीख बचपन से ही देने का पर्व है। कि फूलदेई का जो त्योहार है वो कैसा त्योहार है? वो बच्चों को नेचर से प्यार करने का, प्रकृति से प्यार करने का और सामाजिक सद्भाव यानी कि समाज में सबके साथ मेल जोल कर, मिलजुल कर रहने की सीख देता है। यह त्योहार लोक गीतों, मान्यताओं और परंपराओं से जुड़ने का एक अच्छा अवसर प्रदान करता है। तो जो उस त्योहार पर वो गीत गाते हैं वो वहाँ का लोकगीत हो गया, ठीक है, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा ये, ये वाला गीत, तो ये वहाँ का लोकगीत हो गया, ठीक है। तो फूलदेई के अवसर पर वो ये गीत गाते हैं और वहाँ की मान्यताओं और वहाँ की मान्यता है जो भी वहाँ पर मानने वाली, जो भी उनका भाव है और परंपरा यानी रीति रिवाज है, उनसे जुड़ने का एक अच्छा अवसर यानी मौका मिलता है। यह प्रकृति तथा संस्कृति से जुड़े रहने की प्रेरणा भी देता है। ये जो त्यौहार है वह हमें प्रकृति और हमारी संस्कृति से, जो हमारी संस्कृति चली आ रही है उससे जुड़े रहने की प्रेरणा भी देता है।
आशा करती हूँ आपको यह पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो में हम इसी पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।